पूर्वांचा लाइब देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ साची त्यागी लक्नो में धारा 144 लागू की गई है जेसे पी लॉआ एन ओडर पियूश मोडिया ने आदेश जारी कर दिया बड़ी खबर आप तक पहुंचा दे विधान सबागे आज़ पास किसी भी प्रकार के धरना प्रदर्शन पर प्रतिबंद लगाए गई है कोविट के बढ़ते संक्रमन को लेकर ये दिशा अंडर देश जारी किये गए आपको बता दे कोरना की सबी गाइडलाइन्स का सकताई से पालन कराने के लिए ये फैसला लिया गया और इस बीच निकलने पर मास्क पहनना अनेवारे होगा नहीं तो लगेगा जुर्माना बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं विणान सबा के आसपास किसी भी प्रकार के धरना प्रदर्शन पर पूलता रोक रहेगी इसके अलावा COVID के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए नई वेरियंट के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए दिशा निर्देश जारी हुए है कोरोना की सभी गाइडनाइन्स का सक्काई से कड़ाई से पालन करना होगा इसके अलावा रेच्टरों, होटल, सिनेमा हॉल, मल्टि प्लेट, जेम, स्टेडियम, पचास पीज़ी की शमता के साथ ही खोले जा सेकेंगे इस भी जादा जानकारी के साथ, हमारे साथ, हमारे सेयोगी प्रदीर पानल श्रिवास तब लगड़ाउं से जुड़ गाए, उनसे बात करेंगे प्रदीर, जानकारी है क्या मिल रही है देखे, सांची जीस्तर से आज जो है जेसीपी ला एन अर्डर पी उस मोडिया ने प्रेसांटिस की है, उसको बेखते हुए जो उन्होंने एक प्रस्तुती करड़ की है, उसमें जो धर्मस्तर हैं पजास लोगों से अधिक तरभाल में एक साथ एक बार में एकठार नहीं हो सब्सक्राइब करेंगे तरकारी होनों क्या सब्सक्राइब कर आप तकी बंद है लगनों में, वहीं खुली अस्थान है, खुली अस्थानों में छेत्रफल के अंसार आयोजन किया जाएगा, लेकिन प्रिवेस द्वार पर कोविड हेल्ट बेस्क बनाना एक दम जरूदी हो सब्सक्राइब करेंगे तो अगर बचा है तो आगे की तैयारियां क्या यहां से शुरू हो जाएंगी लखना उसका एक एग्जामपल आज से सेट अप कर रहा है प्रदीप, बिल्कुल साथी अगर हम बात करें तो जो नया वेरियंट आया हुआ है, उसको लेकर सजक्ता तो है ही स्वास्तवाग में और अगर आइडेंटिकेशन की बात करें, अगर मरीशों की बात करें, तो निशी दरूब से एक दो लोगों को टेस्ट किया गया है, ल लेकिन कहीं नकई से जो तीन ऐसे विदेशी परेटक्स जो मतुरा में आइडेंटिफाई हुए थे, उनका जो सेंपल है, वो भी बेर साम करा जागा तो यह पता चल जागा, कि ओमिक्रॉन के कितने यहां पर मरीज हैं, तो यह पता चल जागा, आगे खबरों के लिए भी आपको बना कर रखेंगे, प्रदीफ हमारे साथ बने रहीएगा, इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, वो अपने दर्शुकों तक पहुंचा दे, कॉंग्रेस राष्टी महा से चीफ प्रियांका गांधी ने बड़ा एलान कर दिया, आज दिसंबर को कॉंग्र इस बार घोशना पत्र जनता से जानने की कोशिश किये कि क्या कुछ गोशना उन्हें गोशना पत्र में जाजवत नी चाहिए, लेकिन महिला गोशना पत्र का आना बहुत विशेश रहों आना जा रहा है, इससे पहले बिधान सबाद चुनाव में महिलाओ की उमिदवारी को आरक्षित करने की बाद प्रियांका गांधी ने की थी और उसके बाद अब महिला गोशना पत्र के जरीए से क्या एलान करेगी कांगेज बड़ा दर्चास ब्रहेगा लगातार हमारे से होगी प्रदीपानन स्रिवास्तव और हमारे साथ जुड़े हुए, फिर एक बार उनकार रुप करेंगे प्रदीप, जानकारी बताईए, प पजास फिस्दी महिलाओं को जो है, इस बार टिकट देंगी, निश्य दरूप से जो उनका मैनिफेस्टो होगा, उसमें महिला ससक्ती कर्दा से जुड़े हुए तमाम ऐसे मुद्दे हैं, जिन पर उन्होंने कॉंसंट्रेट किया है, और अपने पार्टी के जो कैदर नेत है, वो मोहिलाओं को समर्ची तवग पर रहे है, महिलाओं को इस बार जो है सीट दे रही है, उंको उनकी रावे दाविदारी कर रहे है, इसके अलावा जो बेतियां है, बेटियों को लेकिए उनका नारा ता बेटीहूं, लड़की हूं लड़ सकते हूं, उसको लेकर बड प्रियंका गांधी किस रंडीती के साथ आगे बढ़ेंगी प्रदीप क्या यहां से वो तस्वीर अब साफ होने लगी है महिला के मोर्चे को सम्हालते हुए महिलाओं के हक की बात करते हुए क्या 2022 के चुनाव को जीत पाएंगी प्रियंका इस समय सबसे बड़ा सस्पेंस इस कि इरादों को हम साथ पूरी तरह इसे कह सकते क्योंकि विधान मंदल दल का नेप्रा उनोंने मोना मित्रा को बनाया जो कि एक विधान सभा को का नेपर तो करती है और उन्होंने अपने पहले प्रेस कांफरेंस में असर्श कर गिया था कि हम महिलाओं को लेके आगे बढ़ करने की दिशा में आप महिला घोष्णा पत्र जारी करेगी कांग्रेस कहरे इस बीच आगे बढ़ेंगे प्रदान मंत्री नरिंद्र मूदी ने गौरकपुर में कई परियोजनाओं का उद्गाटन किया आपको बता दे तक्रीब 9600 क्रोर रुपए से अधिक मुल्य की विक परियोजनाओं को राष्ट्र को समिर्पित किया है प्रदान मंत्री नरिंद्र मूदी ने मुखी मंत्री हो गया आधितनाथ ने का कि गौरकपुर का उर्वरक कारखाना 10 जून 1990 में बंद हो गया था और 1990 से लेकर 2014 तक यानी 24 वर्षों तक किसी ने इसकी सुद्र लेने का क प्रदान मंत्री मोदी ने संबोधित कर का कि 5 साल पहले मैं यहां एम्स और खाद कार खाने का शुली नियास करने आया था आज इन दोनों का एक साथ लोकारपन करने का सवभागे भी मुझे मिल गया है ICMR के Regional Medical Research Center को भी अपनी नई बिल्डिंग मिली है वहीं प्रदान मंत्री मोदी ने कहा कि लाल टोपी वालों को आतंक वाजियों पर महरबानी दिखाने और आतंक्यों को जेल से चुडाने के लिए सरकार बनानी है इसलिए याद रखिये लाल टोपी वाले उत्तर प्रदेश के लिए रेड अलर्ट है यानी खत्रे की घंटी है आपको बता दें कि एम्स और गात कार करने का शिलिन्यास पहले हो चुका है और इसके बाद आज लोकारपन करने के लिए प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी यहाँ पर पहुंचे इस बीच ग्राफिक्स के जरीए से कुछ जानकारियां आप तक पहुंचाएंगे आपको बता दें गौरकपुर एम्स में क्या-क्या सुविधाएं होंगी एक हजार ग्यारकपुर रुपए की लागत से एम्स गौरकपुर को तैयार किया गया है जिसका फायदा गौरकपुर को होगा बारा केड में गौरकपुर एम्स फैला है और इसमें अभी 300 बैट होंगे यह शुरुवाती दौर में 300 बैट होंगे वो तमाम सुविधाएं जो एम्स अस्पेताल में रहेंगे हम बता रहे हैं चौदा मॉडिलर ओपरेशन थियाटर बनाए गए हैं यानि पूरी तरीके सथ्या दुनिक सुविधाव से लेस होगा ओपरेशन थियाटर पैथलोजी लाब डिजिटल एक्स्प्रे एक्स्रे ल पाएगी इसके अलावा ब्रेकी थेरोपी होगी सीटी सेमिलेटर मशीने इसमें लगाई गई है इसके अलावा हीमोफीलिया मरीजों की जाच और इलाच की विवस्था भी एम्स में रखी गई हैं करीब साथ करोड अबादी को इसका सीधा फायदा मिलने वाला है ना एक अच्छा विकल्क बन गया है शिले नियास 22 जुलाई 2016 को प्रदान मंत्री मोजी के हातों ही हुआ था और आज इसका लोकारपन हो रहा है संचालन करता है इसके हिंदुस्तान और रोरक एवं रसाइन लिमिटेड हैं गौरकपुर खादकार खाने की जानकारी आप तक प कोशिश यही है कि बड़े स्तर पर फायदा हो रोजाना 3850 मेट्रिक टन उत्पादन करने की जो योजना है वो बनाए गई है गौरकपुर खाद करकाने का फायदा प्रतिवर्श 12,70,000 मेट्रिक टन उर्वरक उत्पादन की शम्था रखी गई है और इसके साथी कोशिश य अबर डैम भी यहां पर बनाया गया है जिस पर गोलियों का भी असर नहीं होता है तो यह कुछ जरूरी जानकारियां है कार खाने से जुड़ी हुई जहां पर खाद उर्वरक कोध्यान वेरक्तिव कार खाना बना है कार खाने का प्रेलिंग चावर दुनिया में सबसे उच इसकी उचाए कुट्व मिनार की उचाई से भी दोगनी बताय जा रही है और उससे भी जाद आपकी जा रही है कि कुट्व मिनार से दोगनी होने से भी जादा इसकी उचाई है 30-20 से जादा पूर्वांचल के युवाओं को नौकरी देने का काम इस खाद उरवरक कार खाने के जरीए से होगा इससे सीधा पायदा पूर्वांचल के युवाओं को होगा यानि भारी तदार्थ में रोजगार के अफसर पैदा करने की कोशिश होगी और इन सब के बीच योगी आदितनात और प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी ने मंच से कई बातों का शिक्र किया सबसे पहले सुनवाएंगे आपको प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी ने क्या कुछ कहा कि जो खाद उपलब्द थी उसका इस्तेमाल चोरी छिपे खेती के अलावा और भी कामों में गुप-चुप चला जाता था इसलिए देश भर में यूरिया की किलत तब सुर्खियों में रहा करती थी किसानों को खाद के लिए लाठी गोली तक खानी पड़ती थी ऐसी स्थिती से देश को निकालने के लिए ही हम एक नए संग्किकल्प के साथ आगे बढ़े विबिन जिलो को विबिन योजनाव देने का काम मोजुदा सरकार कर रहे हैं इस बीच विपक्ष पर भी जमकर निशाना साधा गया इस बीच मुख्यमंत्री हो गया अधितनात ने मन से क्या कुछ का वो भी एक बार सुनवाएंगे आगको गोरकुर का फटलाइजर कार खाना 10 जून 1990 को बंद हो गया था और 1990 से लेकर के 2014 तक 24 वर्सा तक किसी ने भी सुद लेने का प्रियास नहीं किया तो 2016 में आधणिये प्रधान मंत्री जी ने गोरकुर में ही आ करके गोरकुर के इसी फटलाइजर कार खाने का सिलान नियास किया था और आज भायों बेनों पहले से गोरकुर में स्तापित उर्वरक कार खाने के स्तान पर बना ये नया कार खाना पहले की तुल्ना में चार गुना बड़ा छमता का आज बन करके तैयार हो गया है और अगर सिलान नियास प्रधान मंत्री जी के करकमलों से हुआ है इस कार खाने के सबसे बड़ी बात यही है कि इसका फायदा पुर्वान चल की 30 प्रतिशत युवाव को होने वाला है फिलाल एक चोड़े से ब्रेक के लिए रुकेंगे जल नौटेंगे बने रहे हैं हमारे साथ क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है मेन बात है खाया पीया लगना और अगर खाया पीया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाए उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े खाया पिया सही से लगे नया खून बने हड़ियों में जान आए वजन बड़े ताकत बड़े चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आईरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड एफेक्ट कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तमाल कर सकते हैं और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर मैसूस हो जाएगा सिर्फ छेसो पचास रपे की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे 011-45454545 पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं देश में पचास से असी प्रतिशत लोगों को विटामिन D, B12, कैलसियम, आइरेन, ओमेगा, विटामिन C, जिंक और प्रोटीन की डेफिसेंसी से अर्थराइटिस, खोन की कमी, लो इमिनिटी, कमजोरी, कैंसर, ओटमेंट, डिजीज, ब्रेन और नवस सिस्थम के खदरनाक रिजोडर हो रहे हैं इरी पोशक तत्मों की कमी को पूरा करने के लिए पतंदली नुटिला ने तैयार किया है अर्गिनिक नुटिला के प्राक्तिक मोशन से मिले गया आप और रोगों से लडने की शक्ती वह सौस थे दिल्ली सरकार के स्कूलों के 3,000,000 बच्चें, उनके 51,000 बिजनिस आइडियाज और सरकार की और से 60 करूर रुपय का सीट केटिकर ये है दुनिया का सबसे बड़ा स्टार्ट अप प्रोग्राम बिजनिस ब्लास्टर के हर एबिसोड में हम मिलेंगे ऐसी ही तीन टीमों से जो इन्वेस्टर्स के सामने अपने बिजनिस आइडिया को करेंगी पिच्च ताकि उन्हें अपने बिजनेस के लिए मिल सके इन्वेस्मेंट अब कल के बड़े-बड़े बिजनेस्मेन और विमेन निकलेंगे दिल्ली सरकार के स्कूलों से बिजनेस ब्लास्टर्स 28 नवंबर से हर रविवार शाम 7 बजे प्रमुक टीवी चानल्स पर उत्राखंड के ग्रामेर युवाओं और महिलाओं को स्वरोजगार से जोडने के लिए राजसरकार जैविक शहद उत्पादन को बढ़ावा दे रही है नियाए 35 पर मधू ग्राम बनाने की ओर आगे बढ़ रही उत्राखंड सरकार राज में फल, सबसी, फूलों की खेती के साथ ही शहद उत्पादन के जरिये किसानों की आर्थिकी भी मजबूत बना रही है नरेंद्र नगर की सकलाना रेंज हो या अल्मोडा में रानी खेत के किसान मधुमक्खी पालन और शहद उत्पादन से जुड़कर ये मौन पालक आज राज सरकार की योजदाओं का लाब उठाते हुए खुद को आत्म निर्भर बना रहे है सम्रिध्धी की मिठास इनके मुस्कुराते चेहरों पर दिखाई दे रही है उत्तराखंड में 6000 सेधिक मौन पालन, सालाना 200 मीटरिक टन शहद का उत्पादन, सालाना उत्तराखंड से 200 करोड का शहद मिर्याब, उत्तराखंड सरकार प्रतेक जिलों में बना रही मधु ग्राम किसानों को आदर्श मधुमक्खी पालन, रितुवार प्रबंधन, मधुमक्खी पालन में समस्या और समाधान, डंक रहित मधुमक्खी पालन पर ट्रेनिंग दी जा रही है प्रदेश के किसानों ने सम्रिध्धी का जो सपना अपनी खुली आँखों में संजोया है उसको आज उत्राखंड सरकार साकार कर रही है स्वरोजगार ने खोले सम्रिध्धी के द्वार उमीदों के पत पर उत्राखंड सरकार पंजाब सरकार को तिन लख स्टाइब तोफ़ा कोरोना महामारी ने जिना दा तोड़िया लाक, होण पंजाब सरकार ने फड़िया ओना दा हाथ, खुश होवेगा होण हर किर्थी दा परिवार, तायों हर कोई कैंदाए, तरक्की देरा पंजाब सरकार प्रेके बाद फिर से स्वागत है आपका खबरों में आगे बढ़ेंगे, उत्तरप्रदेश के सिचाई जल शक्ती मंत्री महिंदर सिंग श्रावस्ती पहुंचे और यहां राप्ती बैराच का निरिक्षन किया, बता दे कि 11 दिसंबर को प्रदान मंत्री मोदी इसी राप्ती बैराच का बलवरामपोर जनपत से बटन दवा कर उधगाटन करेंगे, 6,600 किलोमीटर लंबी इस नहर पर योजना से आसपास के 30 लाख किसानों को सीधा लाब होगा, आज मंत्री जी ने उधगाटन को लेकर सबी तैयारियां पूरी कर रहती हैं और साथ ही अधिकारियों से प्रदान मंत्री मोदी के दौरे को ले कर बात चीत की, मंत्री के निरिक्षण के दोरान जिलादीकारी, पुलिस अधिक्षक और सिचाइब विभाग के कई अधिकारी भी मौजूद रहे लेकिन मोदी और योगी की सरकार ने युद्यस्तर पर काम करके इस परियोजना को पूरा किया है। परियोजना और लगबक 30 लाख किसानों जिससे लाभान भी थोने वाले हैं आजाद भारत की सबसे बड़ी परियोजना है। चतिसगर के सीम भुपेश भगेल किसानों के एक सम्मिलन को संबोधित करने के लिए बस्ती के रुधोली विधानसबा के समय माता मंदिर पहुंचे। वहीं सीम भगेल ने योगी सरकार पर बड़ा आरोप लगाया और कहा कि मेरे हैलिकॉप्टर को उतरने नहीं दिया जा रहा था। कारेकरम स्थल से 30 किलोमीटर दूर पुलिस लाइन में बड़ी मुश्किल से उनके हैलिकॉप्टर को उतारा गया। वहीं जनता को संबोदित करते हैं सीम भुपेश भगेल ने योगी सरकार पर जम कर निशाना सादा। चतितगर सीम भुपेश भगेल ने कहा कि बस्ती की धर्ती पर आप सब को नमन कई अर्चनों के बाद भी आप उन्हें सुनने के लिए किसान सम्मेलन में आए। वहीं उन्होंने कहा कि बनारस से बस्ती आने में बहुत तकलीफ हुई प्रशासन उन्हें जितना परेशान करना था उन्होंने किया। जो रेट है वो मिलना चाहिए विजली के मामले में उसे प्रकार के शुट मिलने चाहिए। में ताथियों के साथ मां अनपुर्णा के पूजा अर्चना करने के बाद वहां के जो महांत हैं। संकर पूरी उन्हों से मुलाकात की और उन्होंने बताया कि अभी जो मंदीर परसर बनाया जा रहा है जिसे कारी डोर का नाम दिया गया है जो एक जैसे सापिंग माल जैसे बन रहा है सारी दुकाने होगी गेस्ट आउस होगे लखनों में आज कॉंग्रेस पार्टी कारयाले में मीटिंग हुई जिसमें कॉंग्रेस की राष्ट्रे महासेचेफ प्र्यांका गांदी भी मौजूद रही मीटिंग खत्म होने के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए प्रयांका गांदी ने कहा कि चुनावों के लिए हर स्तर पर तयारिया हो रही है दरसल अपकी बार कॉंग्रेस नोतर प्रदेश में महिलाओ को अपना बड़ा मुद्दा बनाया है महिलाओ को आरक्षन देना और उन्हें शशक्त बनाना कॉंग्रेस की अपकी बार पहली प्राथमिक्ता है अगरे को अगरे करने हैं अगरे किस तरफ पर करने हैं अगरे करना देश वर दुने की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं नेटफक टैन जैहिंद क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है